Hello everyone, I welcome you all to Gk Ocean YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हिस्ट्री के टॉप थर्टी क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम jssc, Jpcs और Jharkhand B.ED का जो एंट्रेंस का एग्जाम होने वाला है उसके लिए इंपॉर्टेंट है। डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले आप लोग के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। आज हम लोग बात करने वाले हैं Jharkhand B.ED की बेस्ट बुक के बारे में जो कि चक्षु पब्लिकेशन द्वारा पब्लिश की गई है। चक्षु पब्लिकेशन की B.ED के झारखंड जो B.ED का एग्ज़ाम होने वाला है झारखंड के लिए, ये आपके लिए बेस्ट बुक है, जिसमें आपको संपूर्ण यानी कि कंप्लीट स्टडी गाइड प्रोवाइड किया गया है, जिसमें आपको समान Hindi, शिक्षण अभियोगिता, जनरल English, तार्किक योग्यता को सभी टॉपिक को अच्छे से डिस्कस करने के बाद उसमें प्रैक्टिस सेट भी दिया गया है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को भी यहाँ पे सॉल्व किया गया एक्सप्लेनेशन के साथ ही साथ, और साथ ही साथ दो हज़ार से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया गया है और इसको एक्सप्लेन भी अच्छे से किया गया है। इस बुक को आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह से परचेज़ कर सकते हैं। ऑनलाइन परचेज़ करने का लिंक मैंने DESCRIPTION बॉक्स में लगा रखा है और इस बुक का कुछ सैंपल आप देख सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं। देखिए, झारखंड चक्षु पब्लिकेशन की झारखंड की जीके की बुक भी आती है जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसमें आपके जीके की सभी चीज़ें कवर हो जाती हैं झारखंड की। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो दो हज़ार बाईस में पेपर हुआ था उसको यहाँ पर डिस्कस किया गया है, आंसर दिया गया है एक्सप्लेनेशन के साथ ही साथ। इस बुक का कुछ सैंपल भी मैं आपको दिखा दूंगी कि कैसे टॉपिक को डिस्कस करने के बाद उसमें आपको प्रैक्टिस सेट भी दिया गया है हर एक टॉपिक के बाद। ये फ़िलहाल तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छे से यहाँ पर डिस्कस किया गया है, आंसर भी दिया गया और आंसर को एक्सप्लेन भी किया गया है, एज यू कैन सी। उसके बाद देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया टॉपिक को डिस्कस किया गया। जैसे यहाँ पर मान लीजिए Hindi का पहला टॉपिक है ये Hindi व्याकरण का मौलिक ज्ञान, अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है, यहाँ पे आप देख रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी डिस्कस किया गया है, ऐसे हर टॉपिक में किया गया है। तो चलिए हम लोग अपना आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है, गेहूं, चावल, जौ और बाजरा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जौ। ठीक है, देखिए आधुनिक मानव समाज द्वारा मुख्य रूप से आठ अनाजों का उपयोग किया जाता है। सर्वप्रथम जौ का जौ को मानव द्वारा उगाया गया, दूसरा अनाज गेहूं और तीसरा चावल था। ठीक है, फिर से यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। देखिए आधुनिक मानव समाज द्वारा मुख्य रूप से आठ अनाजों का उपयोग किया जाता है और उपभोग किया जाता है। सर्वप्रथम जौ को मानव द्वारा उगाया गया और दूसरा अनाज गेहूं था, याद रखिएगा, तीसरा चावल था। ठीक है, पहला जौ, दूसरा गेहूं और तीसरा जो है चावल, याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, इस वीडियो का पीडीएफ आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आंसर की के साथ, और टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने DESCRIPTION बॉक्स में लगा रखा है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो लाइक एंड शेयर भी जरूर करें। निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
ठीक है, क्वेश्चन है आपके लिए कि यहाँ पे निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं। चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है और यहाँ पे जो सही आंसर है वो है सराय नाहर राय। ठीक है, कहाँ पर है ये? प्रतापगढ़, उत्तर प्रदेश। थर्ड क्वेश्चन है, उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ कब हुआ था? तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मध्य पुरा पाषाण काल में। ठीक है, यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर जो है डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी कब? चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है, जो सही आंसर है वो है नौ पाषाण काल में। तो option number A is the यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर। अगले क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, नव नवदा टोली का उत्खनन किसने कराया था? तो ये कराया था किसके द्वारा? ये कराया गया था एच डी संकालिया के द्वारा। देखिए, नवदा टोली मध्य प्रदेश का एक महत्वपूर्ण ताम्र पाषाणिक पुरास्थल है जो कि इंदौर के निकट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, ये अभी हमने डिस्कस किया, नवदा टोली किस राज्य में स्थित है? गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश। तो ये हो जाएगा D is the correct answer. ठीक है, इंदौर के पास, मध्य प्रदेश। राख का टीला निम्नलिखित में से किस स्थल से संबंधित है? तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो हो जाएगा संगन कल्लू। ठीक है, Sangan Kallu is the correct answer. Next question is, Bhimbetka किसके लिए प्रसिद्ध है? आसान है, गुफाओं के शैलचित्र के लिए, खनिज के लिए, बौद्ध प्रतिमाओं के लिए या सोन नदी के उपागम स्थल के लिए। तो भीमबेटका जैसा कि आपको पता है किसके लिए प्रसिद्ध है, तो ये प्रसिद्ध है जो है गुफाओं के शैल चित्र के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? गुवाहाटी, बस्तर, भोपाल या चेन्नई। तो राष्ट्रीय मानव संग्रहालय स्थित है ये जो है भोपाल में। ठीक है, option number C is the correct answer. Next question है, किस स्थल से मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल भी शवाधान से प्राप्त हुए हैं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो जो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बुर्ज होम में। ठीक है, B is the correct answer. Next question है, भारत पर पहला मुस्लिम आक्रमण कब हुआ था? तो भारत पर पहला मुस्लिम आक्रमण जो है ये 1711 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमण किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक, महमूद गजनवी, मोहम्मद बिन कासिम या मोहम्मद गोरी। तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा option number C, Muhammad bin Qasim. कब? 1711, जैसा कि अभी हमने यहाँ पे डिस्कस किया, मोहम्मद बिन कासिम। ठीक है, C is the correct answer. Next question है, निम्न में से कौन चंदेल शासक महमूद गजनवी से पराजित नहीं हुआ? तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा विद्याधर। ठीक है, एग्जाम में पूछा गया प्रश्न, B is the correct answer. Next question है, महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? कई बार एग्जाम में पूछा गया है, चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है, निज़ामी, उतबी, फिरदौसी या चंद बरदाई। तो महमूद गजनवी का दरबारी इतिहास कौन, इतिहासकार कौन था? तो ये कौन थे? ये थे जो है उतबी। ठीक है, option number B is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाला प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? तो महमूद गजनवी के साथ जो भारत आने वाला फेमस इतिहासकार कौन था? तो ये थे अलबरूनी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम कौन था? बहुत ही बार पूछा गया प्रश्न है, चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है, अबुल फजल, बदायूनी, अलबरूनी या फिरदौसी। तो पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम कौन था? तो ये थे जो है अलबरूनी। कई बार एग्जाम में पूछा गया, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद गोरी को सर्वप्रथम किसने पराजित किया? भीम दो यानी कि भीम द्वितीय, पृथ्वीराज चौहान, कासिम या जयचंद। तो मोहम्मद गोरी को सर्वप्रथम किसने पराजित किया था? तो ये था भीम द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद गोरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया था? तराइन का प्रथम युद्ध, ये आपको सारे ईयर भी याद कर लेने, साल, क्योंकि ये भी पूछा जाता है। तो तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था इक्यानवे में, तराइन का दूसरा युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बयानवे में, चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में और कन्नौज का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में। तो फिलहाल जब पूछा गया मोहम्मद गोरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया था, तो मोहम्मद गोरी ने जयचंद को पराजित किया था तराइन का प्रथम युद्ध, ठीक है, जो कि ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी का आकृति बनी हुई है? किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी हुई है? तो ये है मोहम्मद गोरी। नेक्स्ट है, भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम इक्ता प्रदान किया था? यलदौज, कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश या कुबूचा। देखिए मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम इक्ता प्रदान किया था? तो ये थे कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कौन था? वास्को डिगामा, अल्बुकर्क, अल्मीडा या ऑक्सडन। तो जो सही आंसर ये है अल्बुकर्क, ठीक है। देखिए याद रखिएगा, वास्को डिगामा एक नहीं तीन बार भारत आया है, ठीक है। कलकत्ता शहर की स्थापना किसने की थी? Charles Eyre, Charles Charnock, sorry Charles Eyre, Job Charnock, William Norris या गैरोल्ड अंगियार। तो जो सही आंसर हो जाएगा जॉब चार्नॉक, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार रिपीटेडली पूछा भी जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रथम फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई? पुणे, गोवा, पांडिचेरी या सूरत। तो ईस्ट इंडिया कंपनी की बात हो रही है तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा सूरत में, ठीक है। कुछ यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया गया है, आपको देख लेना है। देखिए जहांगीर के शासनकाल में ईस्ट इंडिया कंपनी ने सर्वप्रथम मसूलीपट्टनम में एक अस्थायी कारखाना 1611 में स्थापित किया था, ठीक है। यहाँ पे जो है अस्थायी याद रखिएगा। और बाद में 1613 में सूरत में स्थापित कारखाना अंग्रेज़ों की प्रथम स्थायी कारखाना था। सही से आपको अच्छे से याद कर लेना है। ई आई सी की प्रथम फैक्ट्री कहाँ हुई? ये है सूरत। अगर पूछा है अस्थायी तो 1611 में कहाँ पर? मसूलीपट्टनम में, और 1613 में सूरत में स्थायी कारखाना। ये भी आपको फैक्ट याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, British East India Company Bombay किसने लिया था? ब्रिटिश इंडिया कंपनी बम्बई किससे लिया था? डचों से, फ्रांसीसियों से, डेनिशों से या पुर्तगालियों से? तो जो सही आंसर हो जाएगा पुर्तगालियों से, ठीक है। देखिए यहाँ पे इंग्लैंड के सम्राट चार्ल्स का विवाह पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन से होने पर चार्ल्स को बम्बई उपहार के रूप में प्राप्त हुआ था, ठीक है। सोलह सौ अड़सठ में चार्ल्स ने 100 पौंड वार्षिक किराए के बदले बम्बई को ब्रिटिश ब्रिटिश इंडिया कंपनी को दे दिया था।
नेक्स्ट है आपका प्रथम कर्नाटक युद्ध का तात्कालिक कारण क्या था? अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी जहाज़ों का जहाज़ों का अधिग्रहण, ऑस्ट्रिया की राजगद्दी की जंग, कर्नाटक की राजगद्दी का मामला या इनमें से कोई नहीं। तो जो सही आंसर हो जाएगा अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी जहाज़ों का अधिग्रहण, ठीक है? तो ये A is the correct answer. Next question है, कर्नाटक का युद्ध किस किस के मध्य लड़ा गया? अंग्रेजी व फ्रांसीसी, अंग्रेजी व डच, अंग्रेज व मराठे, हैदर अली व मराठे। तो कर्नाटक का जो युद्ध किन किन के बीच लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था, देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है, ठीक है? इजी क्वेश्चन है और याद रखिएगा तीन युद्ध हुआ था कर्नाटक का युद्ध, ठीक है? तो कर्नाटक का प्रथम सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस के मध्य प्रारंभ हुआ था। इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था? औरंगजेब, शाह आलम वन, बहादुर शाह जफर या शाह आलम टू? तो बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था ये आपको बताना है। यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा औरंगजेब, ठीक है? तो बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक औरंगजेब था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो प्लासी का युद्ध कब हुआ था? इजी क्वेश्चन है, प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। अंग्रेजों तथा बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के मध्य हुआ था प्लासी का युद्ध, कब? सत्रह सौ सत्तावन में। बक्सर का युद्ध कब हुआ था? देखिए बक्सर का युद्ध हुआ था उन्नीस सौ सत्रह सौ चौंसठ में, सेवनटीन सिक्सटी फोर में। देखिए बक्सर का युद्ध मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला, मुगल के सम्राट शाह आलम दो की संयुक्त सेना तथा अंग्रेजों के मध्य हुआ था। चिलियावाला का युद्ध कब हुआ था? चिलियावाला का युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था आपका 1849 में। इस युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व लॉर्ड गफ ने तथा सिख सेना का नेतृत्व शेर सिंह ने किया था। यह युद्ध अनिर्णित समाप्त हुआ था। तो यहाँ पे हमने हिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चन को डिस्कस किया। Thank you.